हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो का टॉपिक है ओमिशन ऑफ आर्टिकल्स। इससे पहले मैंने द का यूज़ और ए एन एन ये दोनों चीज़ कहाँ कहाँ पर लगेंगे तीनों आर्टिकल वो बताया था। अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो इससे पहले वाले वीडियो जाके देख लीजिएगा, फिर इसमें आएगा तो टॉपिक हम लोग का जो कॉन्सेप्ट है वो ज़्यादा क्लियर होता है। तो ओमिशन ऑफ आर्टिकल का मीनिंग ही होता है कि द का यूज़ ना नहीं होगा। तो ऐसा कौन कौन सा जगह है जहाँ पे, ऐसा कौन कौन सा मतलब केस है जहाँ पे हम लोग द का यूज़ नहीं करेंगे। तो पहला केस है कि कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी सब्जेक्ट का नाम हो, लैंग्वेज हो, गेम्स एंड स्पोर्ट्स, ओके, तो ये चारों जहाँ पे भी रहेगा इसके नाम के पहले आर्टिकल का यूज़ नहीं होगा। आर्टिकल जो है उसका यूज़ बिल्कुल नहीं होगा। हम लिख दे रहे हैं यहाँ पे नहीं, आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, he is a student of history. ये रहा हम लोग का एग्जाम्पल। इसमें क्या दिखा रहा है कि हिस्ट्री क्या है, हिस्ट्री हम लोग का एक सब्जेक्ट है। तो इसके पहले हम बोले हैं, इसके पहले हम लोग ए या आर्ट किसी भी तरह का आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। स्टूडेंट तो Noun है ना, इसलिए हम लोग इसके पहले ए का यूज़ कर लिए। He is a student of history, subject के पहले नहीं लगेगा, राइट। ये टू नंबर पर चले आते हैं। She can speak Hindi, Sanskrit and English. वो ये तीनों लैंग्वेज बोल सकती है या बातचीत कर सकती है तीनों लैंग्वेज। तो इसके पहले भी हम लोग आर्टिकल का यूज़ नहीं किए हैं। तो यहाँ पे क्या बोला था, सब्जेक्ट, लैंग्वेज और गेम्स एंड स्पोर्ट्स के पहले हम लोग द का या फिर किसी भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। अब रूल टू में जाता है। इसमें क्या है, किसी भी तरह का पॉजिटिव एडजेक्टिव, पॉजिटिव एडजेक्टिव में क्या क्या आ सकता है, जैसे कि माई, योर, आवर, एक्सेट्रा, इसके तरह से रिलेटेड और बहुत सारे वर्ड्स हैं। ये सब क्या हो गया, पॉजिटिव एडजेक्टिव के कैटेगरी में आता है। अब किस में जाएंगे हम लोग, डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, इसमें चलते हैं। इसका एग्जांपल कुछ दे दें हम तो क्लियर होगा, ज़्यादा अच्छा से सुविधा होगा समझने में। This, that, this, those, no, any, other, एनी अदर, एक साथ भी तो रहता है ना कभी कभी, एनी अदर एक्सेट्रा। इन सभी वर्ड्स जो हम लोग ब्लैक में लिखे हैं इन सभी को हम लोग डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोलेंगे। तो किसी भी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के बाद जो Noun रहता है ना उसके पहले हम लोग आर्टिकल का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, ठीक है। जो Noun रहेगा इसके पहले हम लोग आर्टिकल का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे, राइट। ये हो गया, नहीं करेंगे। एग्जाम्पल दे देते हैं। एग्जाम्पल वन, this, example one है हम लोग का, दिस इज माई हाउस, ये हम लोग का रहा Sentence. यहाँ पे जो माई है वो क्या हो गया, पॉजिटिव एडजेक्टिव, और जो हाउस है वो तो हो गया Noun. तो क्या बोल रहा है, जो पॉजिटिव एडजेक्टिव है उसके बाद जो Noun का यूज़ होगा इसके पहले हम लोग ए का यूज़ नहीं करेंगे। यानी कि कोई बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं उन लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं जा पाता कि द या फिर ए का यूज़ कर बैठते हैं यहाँ पे, लेकिन ऐसा यूज़ जो है बिल्कुल नहीं होगा यहाँ पे। एग्जाम्पल टू में अब चले जाते हैं हम लोग। एग्जाम्पल टू क्या है, दिस हाउस इज माइन, हो गया। यहाँ पे भी हम लोग दिस जो देख रहे हैं, दिस ये क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ठीक है। तो इसके बाद जो हाउस का यूज हुआ इसके पहले हम लोग ए या द का यूज, आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे बिल्कुल। एग्जाम्पल थ्री देख लेते हैं। ईच बॉय वाज रेडी, यहाँ पे भी हम लोग ऐसा ना हो कि द बॉय या फिर ए बॉय कर बैठे, द बॉय या फिर ए बॉय कर बैठे, ये एकदम गलत रूल है, ये हम लोग को करना ही नहीं है एकदम, ओके। यहाँ पे ईच, ईच क्या है हम लोग का, ईच जो है वो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, तो ईच बॉय वाज रेडी, ये जो है करेक्ट ऑर्डर है इसका। रूल नंबर थ्री में अब चलते हैं हम लोग। कुछ कुछ फ्रेजेस ऐसे होते हैं जिसके बाद अगर Noun हो और तो Noun के पहले हम लोग आर्टिकल का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। कुछ फ्रेजेस, जैसे फ्रेजेस की कैटेगरी में कौन कौन आता है, काइंड ऑफ, जैसे कि बोल दिया काइंड ऑफ मैन, ठीक है, तो इसके जो मैन हो गया, मैन के पहले हम लोग आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। हम एग्जांपल देंगे तो क्लियर हो जाएगा, पहले आप फ्रेजेस देख लीजिए, जो स्पेसिफिक कुछ कुछ फ्रेजेस हैं वो आप लोग देख लीजिए, ठीक है। Kind of, type of, sort of, variety of, rank of, post of, सब कुछ स्पेसिफिक फ्रेजेस है जिसके बाद जो Noun होगा उसके पहले हम लोग आर्टिकल का यूज बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। Title of, position of, a number of, sorry comma नहीं होगा यहाँ पे, अ लार्ज number of, a lot of, lots of, plenty of, a great deal of. हाँ जी, तो ये हम लोग का कुछ फ्रेजेस रहा, स्पेसिफिक फ्रेजेस, पार्टिकुलर फ्रेजेस, जिसके बाद कोई अगर Noun आए तो वहाँ पे उसके पहले, Noun के पहले हम लोग कोई भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। गॉट इट? ये रहा। अच्छा, एग्जाम्पल दे देते हैं, यूज़ नहीं करेंगे। एग्जाम्पल दे देती हूँ मैं यहाँ पे। एग्जाम्पल वन है हम लोगों का, I do not like this kind of man. मुझे इस तरह के आदमी या इंसान पसंद नहीं है। ठीक है, तो ये जो हम लोग का करेक्ट ऑर्डर है। अगर हम लोग इसमें ए मैन लगा देते हैं या फिर द मैन लगा देते हैं तो ये जो एकदम गलत ऑर्डर है, यहाँ पे हम लोग ऐसे बिल्कुल करेंगे नहीं। I do not like this kind of man, ये क्या है, काइंड ऑफ हम लोग का फ्रेज हुआ, फ्रेज के बाद क्या है, एक Noun आ गया, ये है Noun हम लोग का, राइट। क्या बोल रहा था, Noun के पहले हम लोग ए या द का यूज़ नहीं करेंगे, तो नहीं किया गया। This is the correct order. कभी भी हम लोग ए मैन ना लिख दे, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है इस टाइप करके, बताएंगे हम लोग आगे चल के। एग्जाम्पल टू पहले देख लेते हैं। He has been promoted to the rank of SP, मतलब उन्हें रैंक ऑफ एसपी पर प्रमोट कर दिया गया है, यानी कि उसका जो, उनका जो है प्रमोशन हो गया है। तो यहाँ पे कौन है फ्रेजेस हम लोग का, रैंक ऑफ है, स्पेसिफिक फ्रेज जिसमें रैंक ऑफ था ना एक जगह पे, ये रहा। इसके बाद कौन यूज़ हो रहा है, एक तो Noun यूज़ हो रहा है, ठीक है। और इसके पहले हम लोग को द या फिर कोई भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करना है, एन एस पी या द एस पी हम लोग यूज़ ना करते। तो ये रहा एग्जाम्पल टू। अब हम लोग एग्जाम्पल थ्री की ओर चलते हैं, इसको देख लीजिए आप लोग तो आइडिया क्लियर हो जाएगा। A lot of money has been spent, ये रहा, got it. A lot of, ये जो है हम लोग का फ्रेज हो गया, ये रहा हम लोग का Noun, और इसके पहले हम लोग को द मनी या फिर ए मनी या फिर, अ, नहीं यूज़ करना है, बिल्कुल नहीं करना है ये वाला काम, ओके। उसी तरह यहाँ पे भी एन एस पी और द एस पी, ये जो हम लोग को यूज़ नहीं करना है, ठीक है। ये एकदम गलत रूल है जो कि हम लोग को यूज़ नहीं करना है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक नोट, इंपॉर्टेंट नोट की तरफ चलते हैं। इंपॉर्टेंट नोट, इंपॉर्टेंट नोट में क्या है बता देते हैं फटाफट से।
काइंड ऑफ ये एक फ्रेज था, पिछले पेज में हम लोग पढ़ लिए हैं। टाइप ऑफ, शॉर्ट ऑफ, ये तीनों, ठीक है, सिर्फ उतना सारा में इन तीनों को लेकर चलते हैं। इसके बाद क्या पढ़े हम लोग, ए या फिर द का प्रयोग नहीं होगा, राइट। लेकिन यहाँ पे हम लोग कुछ कुछ केस में इसका प्रयोग हो सकता है, ओके, कर सकते हैं। कब, कौन सा वो केस है, जब कोई Sentence जो है इंटेरोगेटिव Sentence में रहेगा, इंटेरोगेटिव फॉर्म में रहेगा तब। इंटेरोगेटिव मतलब होता है क्वेश्चन, क्वेश्चन वाला Sentence रहेगा तब। एग्जाम्पल के लिए, what type of a singer is he, वो किस तरह का सिंगर है। तो यहाँ पे क्या किया हम लोग, सिंगर के पहले एक ठो ए लगा दिए हैं। टाइप ऑफ क्या है हम लोग का फ्रेज, इसके बाद क्या है एक ठो Noun होता है हमेशा यूज, पता ही है। तो इसके पहले क्या बोल रहा था कि ए लग जाएगा, कब, जब इंटरोगेटिव Sentence हो, मतलब क्वेश्चन पूछ रहा हो Sentence तब। इसी तरह का और एक एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल क्या है, इसको ही हम लोग और एक तरह से लिख सकते हैं, तो वहां पे भी हम लोग बता देते हैं। What type of singer is he, इसलिए ना बोल रहा है यहाँ पे प्रयोग हो सकता है, यानी कि आप यहाँ पे एक कर भी सकते हैं या आर्टिकल लगा भी सकते हैं, या फिर जैसे कि यहाँ पे आर्टिकल नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे what type of singer is he, ये भी सही है और ये भी सही है, दोनों ही हम लोग का करेक्ट है, बट कहीं कहीं पे हो सकता है अगर आप लगाए तो सही है, नहीं लगाए तो फिर भी सही है। अब हम लोग रूल नंबर फोर में चलते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, कुछ वर्ड्स, स्पेसिफिक वर्ड्स जैसे कि man, women, life, death, science, art और नेचर, ये कुछ स्पेसिफिक वर्ड वर्ड है। अगर इसका यूज़ हम लोग ब्रॉड रूप में करें, ब्रॉड रूप मतलब कि कुछ स्पेसिफिक मीनिंग बताए, कुछ बड़ा सा मीनिंग हो, ठीक है, और जो यूनिवर्सल है, ठीक है, यूनिवर्सल ट्रूथ हो, उसके पहले किसी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा, ठीक है, किसी भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे हम लोग, आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। ये हो गया। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल के तौर पे मैन इज मॉर्टल। अभी अभी क्या देखे थे हम लोग कि एक व्यापक अर्थ यानी कि ब्रॉड अर्थ, ब्रॉड मीनिंग होना चाहिए, बहुत बड़ा मीनिंग, तो ये तो दे रहा है मैन इज मॉर्टल, मैन एक मॉर्टल है यानी कि मरणशील है, तो ये तो सच है, सच्चाई बात है, तो ये हुआ। एग्जाम्पल टू, इसमें क्या किया हम समझा दे रहे हैं, जो आ, क्या बोलता है मैन है, उसके पहले हम लोग द का या फिर किसी भी तरह का आर्टिकल का यूज़ नहीं किए हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, women is मैंस मेट, ये हम लोग का नेक्स्ट Sentence है। इसमें वुमेन क्या है, एक स्पेसिफिक Noun है, इसके पहले हम लोग आर्टिकल का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नो आर्टिकल, ओके, क्योंकि एक ब्रॉड मीनिंग हम लोगों की तरफ लिखा था। अब इससे रिलेटेड एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन देगा ये हम बता देते हैं। तो ये हम लोग का एग्जाम्पल है जिस जो कि एग्जाम में आ चुका है, एक एग्जाम में पीओ के एग्जाम में आ गया है। क्या बोला, the man is mortal and ultimately he has to leave everything here, yet how irrationally he remains attach to his worldly position. Man जो है मॉर्टल है, यानी कि मरणशील, एक ना एक दिन वो मृत्यु को, अ, माने में, उसका एक ना एक दिन डेथ होगा ही, फिर भी वो जो है इस, अ, अर्थ में जो पोजीशन वाला चीज़ जैसे कि मनी हुआ, रिलेशनशिप है, इन सबसे बहुत ज़्यादा अटैच हो जाता है। तो इसमें कौन सा पार्ट है जो गलत है? तो इसमें पार्ट ए जो है एकदम गलत है। क्यों? क्योंकि the man का यूज़ किया गया, बल्कि यहाँ पे सिर्फ मैन का यूज़ होगा। ओके, the man का यूज़ यहाँ पे नहीं होगा, काट देती हूँ मैं इसे, यहाँ पे मैन का यूज़ होगा सिर्फ, मैन जो इसका करेक्ट आंसर है, इसलिए पार्ट ए गलत है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इसे नेक्स्ट वाला जो वीडियो हम लोग आर्टिकल पर करेंगे उसमें रूल नंबर फाइव और सिक्स को मैं डिस्कस करूंगी, जो कि आर्टिकल से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। तो अगर आप लोगों को आज के, अ, वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.